जो भी आप कारी कर रहे हो, काम कर रहे हो, उसके साथ आप बीजनस कर रहे हो, या फाइनांस कर रहे हो, या मेनेजमेंट कर रहे हो, या एकाउंटिंग कर रहे हो, उसके साथ साथ में आपका एक और साइड बीजनस भी होना जी, क्योंकि कभी आपका ये काम अच्छी तरह से लीचा से नहीं चल रहो है तो आप को जब चैए लाइब में बैटर जिसतर एक कारी करने का अधानों यह लिए नहीं होगा तो मेरा कारणी हो इसलिए आपको खुद self-steady या self पारिय करना पड़ेगा जो भी आप learning कर हो जो अपने आप से करो जो अपने आप से में एक और होना चाहिए कभी आपका ये कारिया आपको या कंपनी निकाल दे या आप की करने की इच्छा नहीं है तो भी आप इसको छोड़के आप दूसरा अपना कारिया पंटीनियू रख सकते हैं तो ये के ऊपर कभी डिफ्रेंड डिफ्रेंड नहीं होना कि उसके ऊपर नेरवर नहीं होना जब उसके पर नेरवर हो जाते हैं तो हम कभी जलती उस जोब को छोड़ने ही पाते हैं इसलिए अपना साइट बीजनेस भी होना चाहिए जो हम आगे चलके कुछ अच्छा बन सके और कुछ अच्छा क्रियेट कर सके तो इसलिए हम जोब भी कर रहे हैं उसके साथ अपने side business भी चालू कर देना चाहिए उससे थोड़ी income आने लगे और जो आप नोकरी कर रहे हैं उससे बेटर अपने business में income आने लगे तो आपको उसके बाद आपकी नोकरी को छोड़ देना है क्योंकि आपकी नोकरी से ज़्यादा आपका business में income हो रहा तो आपको अपने business पर ध्यान देना चाहिए क्योंकि नोकरी अपनी सारे इच्छा पूरी नहीं कर सकती इसलिए आपको हर एक side business बनाना चाहिए और हर एक content या create बनना चाहिए जो हर एक चीज वस्तू बेचना या विक्री करना चाहिए किस तरह से बेची जाती और किस तरह से market में sell की जाती वो आपको सब knowledge थोड़ी थोड़ी रोज अच्छे habits बनाना चाहिए थोड़ी-थोड़ी habits उपर काम करना चाहिए जो एक दिन आपके habits बड़े बन जाएंगे और वोई habits आपको एक दिन अच्छी काम्याबी और एक success आपको leader बनाएगी इसी तरह आपको हर रोज आपको हर एक habits फोलो करना अपनी life में better होता है जो एक नई success और एक नई post के उपर काम्याबी मिलती है अपने को